सबसे पहला हम लोग रेशियो और परपोर्शनल पड़ते हैं ध्यान दिजियेगा युनिट टू सबसे इंपोर्टेंट पाथ होता है ध्यान दे पूरी अगर मैट विश्वास किजे अगर हमेरा मुझे पलना होता कि कम से कम समय में मैट को खतम कर ले तो अगर हम रेशियो पे पूरी कमान कर ले युनिट टू पे पूरी कमान कर ले तो विश्वास किजे पूरा मैट मतलब अर्थमेटिक खतम हो जाती है अर्थमेटिक का बेस ही यही होता है अर्थमेटिक पूरी अर्थमेटिक का बेस होता है तो त्यारती जब भी जहां रखेगा, पूरी अंग नित्व बनाने के आज तक दो ही तरीके बने हैं, एक तो आप लोग का इक केशन डिवलप करना, समिक्रन तयार करना, जैसा कि आप लोग मानते थे, माना की क्रेमुल एक्स रुप्या है, माना की चाल एक्स किलो मीटर पर घंका है, हाना दूरी वाई किलो मीटर है, तो जैसा ही आप एक्स वाई मानने लगते थे, तो एक समिक्रन डिवलप होता था, और समिक्रन को हल कर देते थे, तो आपका अंसर निकल जाता था, तो पहला तरीका तो जो हम लोग स्कूल बेस से पढ़ते आ रहे हैं, समिक्रन दूसरा तरीका होता है, विद्यार्थी जी पीस किसी व्यांग गनीत पर प्रस्न को हल करने का वो रेश्यो का तरीका, तो रेश्यो कैसे होता है, जब आप ध्यान दिजेगा, 9.5 में आप पढ़ा करते होंगे, कदो चीज़ आता था, एक तो मानते थे, माना की क्रेमुल ए इंसर पे जब मानते थे, तो रेश्यो पर कट होता था, तो समीकरन और रेश्यो में एक अंतर खास अंतर क्या है, जब रेश्यो की कंसेप्ट किलियर हो जाएगी, तो कलम बहुत कम लगेगा, कलम की जरूरत नहीं है, कल्कुलेशन तो आना ही है, वो तो कल्कुलेशन भी मै आप लोगो को जब लंबी कल्कुलेशन आएगा, तो मैं करने नहीं दूँगा, आपको बिना कल्कुलेशन का भी अंसर दूँगा, लेकिन मैंने कहाद द्यार थी जी, कि समीकरन में already कलम लगाना पड़ता है, जब समीकरन डेवलप करेंगे, तो कलम लगाने की जरूरत आप पढ़ने क्यों मेरे पास आयें, आप सारे मैस बना सकते, लेकिन फिर भी आप मेरे पास पढ़ने आयें, इसकी मेन बज़ा यही होता है, कि हम कम से कम समय में पूरा करें, क्योंकि आपका जितना भी जनरल कंपर्टीशन का एकजाम है, 99.9% एकजाम जो है, उस समय का मह अंसर दूँगा, हाना, अभी किबल हमारी बात समय में, तो मैं आपनों कुछ करा, कम से कम समय में अंसर देना होता, तो कम से कम समय कब लगेगा, जब आपको कलम लगाने की जरूत नहीं हो, अपनी दिमाग से कल्कुलेशन करें, तो ध्यान दिजिए हमने इसे दो तरीके स बोलते हैं, जब आपकी कलम लग जाती है, तो विद्यार्थी जी ओमाय का कोशन होता है, जब अगर कलम ना लगे, तो कोशन रीजनिंग का होता है, रीजनिंग का मत्दब क्या होता है, तर्क क्या धार पर अंसर देना, तो रेश्यो क्या है, आपको तर्क सिखाता है, तो unit 2 अगर care कर लेंगे, विध्यार्थी जी भ्यान दिज़ेगा, unit 2 अगर आप care कर लेते हैं, तो ध्यान दिज़ेगा unit 2 में आप लोग को, मैं यहां लेता हूँ, विध्यार्थी जी 30 से 40 दिन, 30 से 40 दिन आपका लग जाता है, रेश्यो में उसके बाद आप लोग को जितने भी और chapter हैं, यह 30 दिन का और होता है, ध्यान दिज़ेगा, 30 days और होता है, इसका मतलब दो महने के लगबद, आप लोग unit 2 चलते हैं, दो महने 10 दिन के आशपास, दो महने 10 दिन के आशपास चलते हैं, अब ध्यान दिज़ेगा इतना इतना time, तो time लगने का बस main मक्सद यही हो मैं maximum लूँगा तो 7-8 दिन लूँगा 7-8 दिन में समाफ हो सकती है लेकिन इसमें होता क्या है होमबर्क आप पे छुड़ जाता बना लो अच्छी बात है नहीं बना लो हमें क्या जाता है लेकिन अगर 30-40 दिन लेते तो उसमें आपको होमबर्क बनाना पड़ेगा और आप से मैं बनवा लूँगा बुलिए गया से राउनलाइन है कैसे आप बनवा लीजिए मैं आपको इतना प्रेसर करता हूँ आप खुद बना के आते हैं और बना लेते हैं जिस वास किजिए मेरा ऐसा सोच है कि मैं आप लोगों से बनवा लेता हूँ अगर होमबर्क नए बनवाएंगे तो यह साथ से हर दिन का है तो मैंने कहां बिद्ध्यार थी जिए इनिट टू की बाते मैंने कर ली जो सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट आपका रेसियो है जैसे हैं रेसियो और परपोर्शनल पढ़ा लेते हैं तो आप लोग को बताने चलते हैं कि देखिए सारे चप्टर में रेसियो लग रहा है यानि मातर एक रेसियो लिखेगा और अंसर दीजिएगा इस रेसियो का छोटा छोटा पाठ है सारे चप्टर विद्ध्यार्थी जी जितने भी चप्टर आप देख रहे हैं रेश्यो का ही पाथ है मन्दा एक रेश्यो लिख लो और सारे चप्टर का अंसर दे सकते हो और आते हैं विद्ध्यार्थी जी ध्यान दिजिए का उनिट टू में मैंने कहा रेश्यो कोष्णल है जैसे हिंदी में आप लोग मिस सानुपाद काते हैं जैसे बोलते होंगे पाँच आदमे किसी काम को 15 दिनों में तो 10 आदमी कितने दिनों में अब भाई रेश्यो है 5 आदमी 10 आदमी का मत् vitro 1 दुका है तो समय दूएक का लग जाएगा अर्था तुधर पांच दिन तो इज़र आए दिन पांच आदमी अगर पांच दिन में तो दस आदमी आए दिन में ये ratio ही put करता है उसी को हम लोग compound proportion करते हैं और compound proportion का ही थोड़ा सा अगला रूप तो तो आए time and work बोले कैसे सर तो ध्यान दिज़े का compound proportion में क्या होता mission पांच आदमी किसी काम को करता तास आदम महलाएं किसी काम को करता लेकिन time and work में होई काता A, B, C किसी काम को करता तो यहाँ जब ध्यान दिज़े कोई नाम आने लगता है तो time and work हो जाता है और जब group आने लगता है तो compound proportion हो जाता है उसके just आगे चलिएगा तो work and wages भाई काम कियो तो मज़ूरी तो मिलना चाहिए तो सारी बाते करूँगा तो मुश्किल से एक महने का class होता है विद्यार्थी जी एक महने में हो जाते है अर्थाद लागभग दो महने का class होता है ये unit 2 main type अब चलिए विद्यार्थी जी मैं unit 3 पे चल रहाए